तो एनसीपी नेता और महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक को प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी की टीम ने आज सुबह पांच बजे उनके घर से पूछताछ के लिए उठा लिया। इसके बाद महाराष्ट्र की सियासत में खलबली मच गई है। एनसीपी-शिवसेना के नेता लगातार केंद्र सरकार पर हमला बोल रहे हैं। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक को जिस तरीके से ईडी के लोग उनके घर से लेकर गए हैं, ये महाराष्ट्र सरकार के लिए चुनौती है। एनसीपी नेता और शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले ने कहा, यह महाराष्ट्र का अपमान है।
तो ऋषि अग्रवाल को कौन बचा रहा था इतने साल से? हाँ, बहुत मान सम्मान के साथ नगाड़े बजा के सीबीआई, सीबीआई में जाते हैं और हमारे लोग जाते हैं तो सीबीआई वाले बदनाम कर, ये सब बदनाम करते हैं। ऋषि अग्रवाल को कौन बचा रहा है अभी भी? वो कौन सा परिवार है जो ऋषि अग्रवाल के पीछे चट्टान की तरह खड़ा है? मैं और भी नाम लूंगा। और मैंने बहुत ही समझदारी से मैं बोल रहा हूं, जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, आने वाले दिनों में मैं ये सभी खुलासे करने जा रहा हूं।
दुख की बात ऐसी है कि ना नोटिस आई ना कुछ आया। महाराष्ट्र के एक मंत्री को डायरेक्टली ईडी ने ईडी के ऑफिस में लेके गए। ये कौन सी नई राजनीति इन्होंने शुरू की है? मैंने देश में पहली बार ही ऐसा देखा है कि ऐसा आज हो रहा है। लोगों को उनके घर से मंत्रियों को लेके जा रहा है, लेके जा रही है। ये महाराष्ट्र का अपमान।